दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे Over Wallet से रिलेटेड कुछ अपडेट के बारे में और एक डेडलाइन है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि कैसे अपना जो केवाईसी वो कंप्लीट करना है। अगर आपने केवाईसी किया होगा तो आपका यहाँ पे congratulation eligible for airdrop का ऐसा यहाँ पे आपको मैसेज आ गया होगा अगर आप यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करोगे तो, ठीक है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको ये भी बोला था कि जैसे मेरा केवाईसी कंप्लीट होगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम पे, और मैंने अपडेट भी कर दिया था कि मेरा जो केवाईसी है वो कंप्लीट यहाँ पे हो चुका है। काफ़ी सारे लोगों का केवाईसी यहाँ पे रिजेक्ट हो रहा है, तो बहुत सारा रस है यहाँ पे, आपको डेफिनेटली यहाँ पे ट्राई ही करना पड़ेगा, कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है, कोई भी यहाँ पे आपकी हेल्प नहीं कर सकता है, सिंपल से आपको रीट्राई ही करना पड़ेगा। फर्स्ट चीज ये हो गया कि आपको यहाँ पे अपना जो केवाईसी वो कंप्लीट कर लेना। सेकेंड, यहाँ पे सिविल डिटेक्शन आप देख सकते हैं फोर डेज लेफ्ट। ये सिविल डिटेक्शन वही है दोस्तों जो कि केवाईसी के बारे में बोला जा रहा है। तो यहाँ पे चार दिन ही यहाँ पे बचे हुए हैं। अगर आप इस पर क्लिक करते हो सिविल डिटेक्शन पे तो देख सकते हैं अनटिल मई थर्टी फर्स्ट यहाँ पे चार डेज जो है बचे हुए हैं, जहां पर आपको अपना जो केवाईसी है वो आपको कंप्लीट करना है। तो चार दिन के अंदर जो कुछ भी अगर आपका केवाईसी बचा हुआ है वो आप डेफिनेटली यहाँ पे कंप्लीट कर लें। सेकेंड चीज दोस्तों, यहाँ पे जैसे कि ये लोग भाई बोल रहे हैं कि Over Wallet एक प्रकार का डिसेंट्रलाइज्ड वॉलेट होगा, जो कि यहाँ पे लिखा भी गया है a new layer one blockchain focusing on decentralization run as light node fulls on your PC, यानी एक प्रकार का डिसेंट्रलाइजेशन को ये इंडिकेट कर रहा है। बट ये लोग पता नहीं क्यों सेंट्रलाइज एक्सचेंज पे जो इसका केवाईसी है वो यहाँ पे करवा रहे हैं। अब इसका कोई भी आंसर अभी तक Over Wallet ने भी नहीं दिया है। ये सोचने वाली बात है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर ये लोग साफ साफ लिखे हुए हैं कि ये एक प्रकार का डिसेंट्रलाइज वॉलेट है, लेकिन फिर भी ये लोग सेंट्रलाइज्ड वॉलेट में अपना जो केवाईसी है वो यहाँ पे करवा रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर अगर आपको देखा जाए दोस्तों, तो अगर आप एसेट के सेक्शन में आते हैं तो ऐसा भी र्यूमर है दोस्तों कि आपको यहाँ पर एक जो ये फ्रेंड कार्ड है ना, जो कि आपने किसी को रेफर वगैरह किया है, वो आपका एक यहाँ पे वेरीफाइड होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं मेरा यहाँ पे सात सौ उन्नीस लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। काफ़ी वक्त पहले Over Wallet आया था, उस टाइम जब वीडियो वगैरह बनाया था तो कुछ यहाँ पे लोगों ने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया था, जिसमें से सिर्फ और सिर्फ तीन सौ पैंतीस लोगों ने ही अपना जो केवाईसी है वो यहाँ पे कंप्लीट किया है। तो ऐसा भी र्यूमर देखने को मिल रहा है दोस्तों कि आपका जो अगर आपने रेफर किया है तो वो तो आपका कंप्लीटेड होना ही चाहिए, उसका भी केवाईसी कंप्लीट होना चाहिए। इसके अलावा एक रेफर जो है मस्ट यहाँ पे होना चाहिए और उसका केवाईसी यहाँ पे कंप्लीट होना चाहिए, ऐसा र्यूमर है। अभी तक इसका कोई अपडेट हमें देखने को नहीं मिला है Over Wallet की तरफ से। नेक्स्ट अगर अपडेट की बात करें दोस्तों, तो यहाँ पर तीन दिन पहले इन लोगों ने अपडेट किया था कि we are providing important answer to the most confusing question regarding the criteria of this airdrop. तो यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों को कंफ्यूजन है ओके एक्स क्रिप्टोपीडिया airdrop के बारे में और Over Wallet के airdrop के बारे में। तो इन लोगों ने यहाँ पे साफ साफ अनाउंस किया है दोस्तों कि जो ओके एक्स का क्रिप्टोपीडिया वाला airdrop है वो डिफरेंट चीज़ है, और यहाँ पर जो ये Over Wallet का सेपरेट जो airdrop है वो बिल्कुल यहाँ पे डिफरेंट है। यहाँ पे बताया गया था event on Cryptopedia has only completed the one mission so far, जो कि डेली क्वेस्ट यहाँ पे लोग कंप्लीट कर रहे हैं। हालांकि हम उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रहे, बट वहाँ पे जो लोग डेली क्वेस्ट कर रहे हैं वो अलग चीज है, उसका अलग से airdrop आएगा। More on chain mission will With additional airdrop opportunity will be available after the mainnet launch. यानी यहाँ पर और भी काफ़ी सारे मिशन वगैरह ऐड हो सकते हैं जब इसका mainnet जो है वो यहाँ पे आएगा। Therefore participant of OKX Cryptopedia season 16 with OKX Web3 will remain eligible for potential airdrop. यानी उसके लिए भी जो एक्स्ट्रा रिवार्ड मिलेगा वो एलिजिबल रहेंगे जिन लोगों ने भी यहाँ पे OKX Cryptopedia में पार्टिसिपेट किया है। बाकी यहाँ पे Over Wallet का जो Airdrop चल रहा है इसमें अगर आपने KYC कंप्लीट नहीं किया है तो फिर आप एलिजिबल नहीं रहेंगे। यहाँ पर आपको जो KYC है वो आपको कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। अब इसके अलावा यहाँ पर अगर हम क्लिक करते हैं, जैसे कि मैं आपको जाता हूँ सेटिंग में, यहाँ पे हमारा वेरिफिकेशन सक्सेसफुल है। रीड FAQs पे अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे और भी इसके बारे में डिटेल्स वगैरह देखने को मिलेगा कि कैसे आप KYC वगैरह कंप्लीट कर सकते हैं, जो कि प्रीवियस वीडियोस में हमने आपको बताया भी था कि कैसे KYC कंप्लीट करना है। अगर आपने नहीं देखा है तो वो वीडियो को देख के आप यहाँ पे कंप्लीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसके mainnet के बारे में जो कुछ इन्फॉर्मेशन दिया गया है वो मैं आपको बता देता हूँ। End of open beta testnet season two announcement. इसका जो टेस्टनेट का सीजन टू है दोस्तों वो यहाँ पे 31 मई को इसका एंडिंग हो जाएगा और जैसे यहाँ पे एंड होगा mainnet लॉन्च यहाँ पे बताया गया कि with the end of testnet the mainnet launch is coming soon. यानी अभी भी इसका डेट रिवील नहीं किया गया कि कब इसका mainnet आएगा, बट ये लोग बोल रहे हैं कि जैसे टेस्टनेट का ये ख़त्म होगा वैसे ही यहाँ पे mainnet के लिए अनाउंस वगैरह किया जाएगा। अब यहाँ पे प्रिपेयरिंग फॉर mainnet के बारे में बताया गया है कि participate in Sybil detection mission, जो कि वही है, KYC वगैरह आपको कंप्लीट करना है और यहाँ पर इसका जो लास्ट डेट है वो थर्टी फर्स्ट मई बताया गया है। अब यहाँ पे कुछ और क्वेश्चन आंसर है जो कि आपको जानना जरूरी है। आपके मन में भी ये सवाल शायद से गूंज रहे होंगे कि what happens to the over used in testnet, ठीक है। यहाँ पे जो कुछ भी अभी over बैलेंस हम लोग का मिला हुआ है उसका क्या यूज रहेगा, तो यहाँ पे बोला है इन लोगों ने कि the over used in testnet will automatically disappear after the mainnet launch. यानी जैसे mainnet लॉन्च होगा तो जो कुछ भी हमारा यहाँ पे टोकन वगैरह शो कर रहा है वो यहाँ पे डिसअपियर हो जाएगा। In the mainnet you will receive over as a reward through airdrops based on your OCAP quest result. यानी जो भी हमने प्रीवियस में जो हम टेलीग्राम पे आप लोगों के साथ शेयर करते थे ना कि Over Wallet का जो कुछ भी डेली क्विज आता था उसका आंसर हमें देना पड़ता था, तो उसके बेसिस पे आपका जो कुछ भी रिवार्ड बनेगा वो mainnet के बाद आपको रियल over token जो है वो क्रेडिट किए जाएंगे आपके वैलेट में। Do I need to unstake before the testnet end? You do not need to unstake once the mainnet is uh, open, your asset will be automatically unstake. यानी यहाँ पर आपको अनस्टेक करने की कोई भी जरूरत नहीं है, जैसे mainnet वगैरह आएगा ये ऑटोमेटिक अनस्टेक आपका बैलेंस हो जाएगा, जो कुछ भी अगर आपने टेस्टनेट में स्टेक करके रखा है वो balance. Will with the airdrop distribution, यानी Airdrop कब डिस्ट्रीब्यूट होगा, तो you will receive the airdrop once the mainnet is open, यानी जैसे mainnet आएगा उसके बाद ही हम लोग को Airdrop जो है दिया जाएगा। तो यहाँ पे mainnet आने के बाद हम क्या क्या कर सकते हैं उसके बारे में बताया गया है। तो यहाँ पे palm staking and home staking will be available in the mainnet, यानी जो हम स्टेकिंग अभी कर रहे हैं वो mainnet के बाद भी लाइव रहेगा, जहां पर आप जो रियल टोकन होगा उसको स्टेक करके और उस पर और ज़्यादा रिवार्ड को अर्न कर पाएंगे।
Over Wallet will offer various function and services for the Over ecosystem. कुछ और नए फीचर यहाँ पे और सर्विसेज ऐड होंगे जिसका आप यूज कर पाएंगे। अब जब ये mainnet आएगा तभी पता चलेगा क्या वो नए फीचर जो वो ऐड किए गए हैं और उसके बारे में आपको डेफिनेटली बताऊंगा। तो यहाँ पे एक चीज़ और है कि will grants continue to be distributed. तो यहाँ पे बोला है कि ग्रांट्स जो है mainnet के बाद डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया जाएगा, receive over through airdrop instead, यानी जो कुछ भी हम लोग को एयर ड्रॉप मिलेगा वहीं दिया जाएगा, ग्रांट्स का आप यूज नहीं कर सकते। ये ग्रांट्स कौन सा है तो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। यहाँ पे जब आप बैक आते हैं एसेट के सेक्शन पे तो हर दिन आप यहाँ पे 24 आवर्स में ये जो 10 टोकन है वो ग्रांट्स करते हैं ना, ये आपका mainnet में नहीं रहेगा, ये सिर्फ और सिर्फ टेस्टनेट में ही आप इसे ग्रांट कर सकते हैं। फिलहाल के लिए दोस्तों यही सारे अपडेट्स हैं Over Wallet से रिगार्डिंग। मेन चीज था दोस्तों जो कि है, इसका जो 31 मई तक इसका लास्ट डेट है डिटेक्शन का, यानी KYC कंप्लीट करने का, तो वो मैं आपको रिमाइंडर दे दिया, आप उसे जरूर से कंप्लीट कर लेना। बाकी और कुछ भी अपडेट आता है तो मैं आपको टाइम टू टाइम शेयर करते रहूंगा। टेलीग्राम को आप लोग जरूर से ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.